लाची लल्लू लाल बक्रम मिल गया है चत शुरू हो जा अरे गुलेर सेट थैंक यू वेरी मच आप नहीं होते तो आज मैं लगपती नहीं होता अरा लल्लू लाल लगता है तुने जॉली कुमार गे नाम बे बहुत पैसा कमा लिया हाँ गुलेर सेट आप सूपर स्टार जॉली कुमार को मेरी दुकान की ओपनिंग पर लेकर आए और तब से लेकर आज तक दुकान पे भीड कम ही नहीं हुई तुम सारे जॉली कुमार के फैन हो, लेकिन जॉली कुमार मेरा फैन है इसलिए तो कहता हूँ, सितारे मेरे फैन है ये बात तो बिल्कुल सही फर्माई है आपने एक बंदे ने तु सिर्क जॉली कुमार के नाम पर टिकड लगवाई और लाखों कमाली है सितारी मेरे फैन है गुलेर सेट का ये बाद सच है अरे गुलेर बड़ा है दिलेर कभी जूट नहीं बोलता तो सर जी मेरी भी एवन एजेंसी को कुछ साल हो गए क्यों न उसकी सालगिरा मनाई जाए और जॉली कुमार को चीफ गेस्ट बुलाया जाए लेकिन क्या है कि जॉली कुमार बहुत बीजी सुपरस्टार है उसका एक एक पल यानी एक एक लाख रुपिया है जी हाँ हाँ मैंने भी तो दस मिनिट के दस लाख दिये थे जॉली कुमार जी को हाँ हाँ तो मैं भी दे दूँगा सिर्फ आप मेरी एवन एजेंसी में अरे गुलेर बड़ा है दिलेर है बक्का प्रामिस क्योंकि सितारे तो मेरे फैन है ओई पती जे ओ क्या कमाल का बंदा है ये जॉली क्या एक्षन करता है यार अब तो मेरा भी मन कर रहा है उसके जैसा स्टंट करने का अब आप ठीक तो है ओई पती जे तेरे होते हुए मुझे कुछ हो सकता है पला अरे बलवान तुझे कब से ढूण रहा हूँ आ येले पोस्टार पूरे शहर में चिपका दे हाँ जोली कुमार आ रहा है हमारी एवन एजनसी में हाहा अपनी एवन एजनसी की अगली सालगिरा धूम धाम से मनाएंगे अच्छा तो भल्ला अंकल टिकेट कितना लगाया है विपती जे ये सालगिरा में टिकेट कोल लगाता है यार अरे जॉली कुमार जैसा सूपर स्टार रोज रोज नहीं आता उसे डेखने के लिए टिकेट तो बनता है येलो टिकेट तुम्हें घर घर जाकर बेचनी है बल्ला अंकल क्यों न जॉली कुमार को ही अपने टिकेट बेचने के लिए बोले वो कैसे अपने मिमिक्री अंकल का टालेंट कब काम आएगा अब देखो कमाल आगत नहीं करोगे हमारा हम आर रहे हैं आपके शहर में वह जोटीख यूंकर हमने एक बार जो आनांस्ट्पेंट कर दी कि हम अपने आपकी बिनी सुन ते जौली कुमार जॉली कुमार, जॉली कुमार, जॉली कुमार यो भगाना जटका, आज सिर्फ आवाज से काम चलाएए, मुलावाज करेंगे इस संड़े को मैं जरूर आउंगा पल्ला जी की E1-E46 ऐवान एजैंशी की साल गिराफ पे जॉली कुमार का ओटग्राफ जॉली कुमार के साथ सेल्फी कितना ही नहीं मेरे साथ दांस भी और ये सब कुछ सिर्थ एक हजार रुपए की टिकेट में तो आए एक शाम सूपरस्टार जॉली कुमार के नाफ मुझे दोव टिकेट देना पास टिकेट देना हुज़े लिए तिकेट छाये है МУЗЫКА मुझे बीस चैईए रे मुझे भीच चाहिए दस गाई है आल भल्ला जी वो दसलाग का सूट केस कहा हैस इस सितारे मेरे फैन है ये लिज्ये जी चॉलिकुमार ऐ ग आ गया है आपका प्यारा चॉलिकुमार अच्छा स्वागत तो बनता है स्वागत तो बनता है पंटूश नगर में आपका वेलकम है जी हाँ कर अभी बंदूपनी यह जॉली कुमार नहीं उनका डुपिक्ट है नकली जॉली हमें उल्लू बना अरे यह तो जॉली कुमार का हम शकल ре लेकिन सिंगल पसली के मेरे साथ दोख interpre लोकमार भागो यहां से वरना सिंगल पसली भी नहीं बचेगी अगल और यह अलिए पैसे लेकर भाग गया मेरे पैसे मेरे पैसे पाइदा जब चड़िया चुक गई लेकिन बंदूपनी जी, गुलेर सेज के खिराफ सबूत क्या है? सब लोगों ने पैसे दिये भल्ला अंकल को. जॉली कुमार का प्रॉमिस भी किया भल्ला अंकल ने. तो गुलेर सेज को कैसे पकड़ेंगे? उरे पती जे, तेरा क्या मत्बल है? पला जी, फ्रॉड केस में अंदर चकी पीजिंग, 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 नहीं! आइडिया! ओ, यू डॉन्ट वरी भल्ला अंकल. गुलेर सेज को अब हमारा जॉली कुमारी पकड़ेगा. रह पती जे, हमारा जॉली कुमार का के मतलब हुआ? मिमिक्री अंकल, हमारा जॉली कुमार. ओ, पती जे, जो बंदा डुपलीकेट आर्टिस्ट खड़ा करके दुनिया को फसाता है, वो मिमिक्री को दो मिंट में पकड़ लेगा. अरे चाचू, मिमिक्री अंकल का ओडियो प्लेस खोजी अंकल का वीडियो इस इक्वेल टू जॉली कुमार का सूपर इठवा का. क्या? मैं दिल में आता हूँ, लेकिन दिमाग में नहीं. तुहारे शर्ट में इतने छेट करूँगा, ति कन्फूज हो जाओगे, कि हाथ कहां से डालना है और सर कहां से? ए पती जे, ये तो कुमाल का मास्क बढ़ाया है, खोजी पाईजाब ने. कमाल तो अब करना है, हमें गुलेर सेट के फोन से उनकी लोकेशन पता चल गई है. अब हम जॉली कुमाल की फिल्म की शूटिंग करेंगे. चाचू, आप होंगे डिरेक्टर, जॉली हीरो और बंद फीजी हिरोईन. और विलेने? गुलेर सेट! नो फोटाग्रफी, नो फोटाग्रफी. हैं? शूटिंग? वो भी जॉली कुमार की? मेरे तो भाग खुल गए. इस सितारे मेरे फैन है. वे, क्या मतलब है विलेन नहीं आया? तो मैं शूटिंग किसके साथ करूँ? और जाओ कहीं से भी टूड के लाओ विलेने. तो मेरा हाथ कौन पकड़ेगा? और मैं किसको देखकर बोलूँगी? बच्चाओ! नो विलन? वाट नॉंसेंस. और मैं धुलाई किसकी करूँगा. नो विलन, नो हीरो. बैक अप करो. लेकिन अब मैं विलन कहां से लाओ? मैं तो बर्बाद हो जाओंगा. इनका तो विलन आया ही नहीं. यह मेरे लिए एक कोल्डन अपोचुनिटी है. अगर मैं विलन बन गया, तो जॉली कुमार मेरा दोस्त बन जाएगा. और फिर नकली जॉली को फंक्शन में ले जाने के बजाए, असली को ही ले जाओंगा. फिर सच में सितारे मेरे फैन हो जाएंगे. एक्सक्यूज मी. मैं बन सकता हूँ, विलन. मुझे तो एक्टिंग भी आती है. अरे, यहां मजाक नहीं हो रहा है. शूटिंग हो रही है, शूटिंग. एक मौका तो दो. ओजी, ठीक है, एक मौका तो बढ़ता है. मैं लेता हूँ, आडिशन. एक काम करो, हिरोईन का हाथ पकड़ो और बोलो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा. हाहा, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा. रभावडी बूज, हाथ पकड़ेगा तो लाथ खाएगा. मैं मारता कम हूँ, और घसीटता ज्यादा हूँ, यह ले घसीटे. अरे, मर गया, आओ. अरे, एक्शन ढंग से करो, सिर्फ लाथ नहीं पहले तो कुसे लेफ्ट राइट और फिर लाथ मरो. अरे, माफ करो, माफ करो, मुझे नहीं विलन बनना. ओए, यह कैसा विलन है? इतनी मार खा रहा है. जाओ, कोई दूसरा विलन टूट के लाओ. मुझे तो सिर्फ जॉली कुमार के साथ एक सेल्फी चाहिए. सितारे मेरे पहन है. तो आप उनके सेक्रेटरी से बात करो. औरे, जॉली कुमार बहुत बिजी सुपरस्टार हैं. उनका एक एक मिनिट डस-दस लाग के बराबर है. सेल्फी की कीमत दस लाग. दस लाग? अरे, दस लाग मेरे लिए कौन सी नहीं बात है. दस लाग इन्वेस्ट करूंगा, तो इस सेल्फी से भी करोडो कमाऊंगा. मेरे साथ धोखा. इस गुलेर सेट के साथ धोखा. मैं पुलीस बुलाऊंगा. रख पुलीस भी इधर ही है. देखे तो, इन्होंने मेरे साथ धोखा किया है. अंकल, लोहा ही लोहे को काड़ता है. सो धोखे का जवाब धोखे से. हमसे पंगा लेने का होगा पुरा नतीजा. बड़े-बड़ों की छुट्टी कर दें, चाचा और पुटी जा. ओए चलो ओए बाकी की शुटिंग जेल में. बुरे काम का पुरा नतीजा. क्यों भाई चाच्चा? ओए हाँ पतीजा. बुरा ना मालो हो ली है. अब मैं तुरे में बनूँ पॉनु जा. बुरा ना मालो हो जाए हाँ. इस होली पर जेम्स को ऐसा स्पेशल कलर लगाऊंगा जो कहीं हफतों तक नहीं निकलेगा. इससे निकालते निकालते उसे अपनी नानी आदा जाएगी. अरे वो देखो, जेम्स आ रहा है. जल्दी से सब छुप जाओ. जहां बिट्टू हो, वहां मुसीबत ना हो. ऐसा तो हो ही नहीं सकता. पर मैं भी भती जाहूं, हाँ. मुसीबत मुझे छू भी नहीं सकती. जैसे ही जेम्स गेट के नीचे आएगा, मैं उसका नाम लूँगा. नाम सुनते ही तुम लोग ये रसी खीचना. और फिर बकेट का सारा स्पेशल करर उस पर किल जाएगा. ओके मिटू. अरे कहा गायब हो गया ये जेम्स? ओय बिटू, हैपी होली. जेम्स, अरे बिटू ने जेम्स बोला. रसी खीचो. अरे रे रे ये तो कोई गंदा सा कलर है. इससे निकालते निकालते तो तुझे अपने नान याद आजाएगी बिटू. वैसे ऐसे कलर्स से होली कभी ने खेलने चाहिए. वे, अच्छा हुआ अपती जेतू आ गया. अब तु ही अपने दोस्तों को समझा कि होली खेलने के लिए सिर्फ और्गैनिक कलर्स का इस्तिबाल करना चाहिए. हाँ, दोस्तों, चाचु बिल्कुल सही कह रहे हैं. और्गैनिक कलर से हमारी स्किन और हमारा ये सुन्दर सा गार्डन दोनों खराब नहीं होंगे. चाचा मुझे भी तो. शुक्रिया, चाचा. ऐ, बंदूखनी जी, ये क्या हाल बना रखा है? वह क्या है ना, कि होली के रंगों से महारे चेहरे का मेक-प खराब हो जाता है. इस गिलास हेलमेट में ना तो मेरा मेक-प खराब होगा और ना ही मेरे बाल. हपियोली चाचा बतीचा. चोरी, चकारी, पाकेट मारी, और करे हम लूटम. हाँ, हाँ, जहां भी जाए, दूम मचाए. हम है उचलम कुदम. पुलीस, संभल के. है है, हैपी हौली. हैपी हौली. हाँ, हैपी हौली. मेरी जलेवी? जलेवी खाकर मेरे दिमाग में एक खुराफाती आइडिया आया है. क्यों ना हम अपने शरीर पर यी ग्रीन कलर लगा ले? फिर इस अरे गार्डन की पेड़ पौधों की बीच हमें कोई नहीं धूंड पाएगा और हम करेंगे धमार हाँ हाँ फिल्कुल चलो अपना काम शुख करते हैं हाँ वाँ क्या खुश्बू आ रही है हम जलीबी और कचुरी हम मुँ में पानी आ गया हुम पुरानमानो होली है हाँ यो हेलमेट तो वनने थारे जैसे लोगों से बचने के लिए लगाया है जो मेरा मेक अप खराब करना चाहते है हाँ पुरानमानो होली है रंग में भांग डालने ये कहां से आगे चलो जल्दी से छुप जाते हैं चलो वाँ प्री में जलेबी लात मारने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया बंदू की जी अरे उचलम हमें जल्दी ही कुछ करना पड़ेगा वरना ये भुकड भला हमारे लिए एक भी जलेबी या कचोरी नहीं छोड़ेगा मेरा नेकलस हाई ओए चोरी हो गया मेरी चेन भी नहीं है मेरी अंगूठी भी चोरी हो गई तुमारी तो सिर्फ एक चेन या अंगूठी चोरी हो गई है मेरी तो सारी जलेबी और तो चोरी या चोरी हो गई अरे मेरी भी चोड़ी चोरी हो गई मुझे कली गिफ्ट मिली थी कोई यहां से बाहर नहीं जाएगा, सब की तलाशी ली जाएगी अभी पता चल जाएगा कि चोर कौन है वे पती जे, देख इस पेड़ से शेहद टपक रहा है इस पेड़ पर कोई मदुमक्खी का छटा तो है नहीं तो शेहद कहां से टपकेगा अरे, ये तो जली भी करस है ये तो सलजाना ही पड़ेगा मेरे पास एक आइडिया है जिससे आप सब की खोई हुई चीजे वापस मिल जाएगी मेरी नानी कहती थी कि अगर कोई चीज ना मिले तो उपर पेड़ पर लगे आम को तोड़ना चाहिए इससे हमारी खोईवी चीज वापस मिल जाती है मेरी नानी ने तो ऐसा कभी नहीं कहा तो क्या हुआ बदीजा कह रहा था तो कुछ तो होगा करने में क्या जाता है यह लो रभावडी बूज भैस की पूछ तो यह चुपकर बैठे थे यह चोर उचलम और कुदम ओए वाँ पती जे की सोच का कोई जवाब नहीं उचलो कुदम और भागो उचलो कुदम उचलम जल्दी से लाल रंग अपने शरीर पर लगा ले और इस बिल्डिंग के लाल दिवार पर चिपक जा देखना कोई हमें दून नहीं पाएगा ओ इतनी जल्दी वो दो लो कहां चले गए ओ बावडी बूज भैस की पूछ अभी तो यही थे वो देखो वो रहा उचलम गिरगेट की तरह अपना रंग बदलकर इस लाल दीवार पर चुपा है अलो खोजी अंकल जल्दी से आप अपने गैजरिट बैक के साथ यहां पर आजाएए मुझे दो रंग बदलने वाले गिरगेट पकड़ने येलो बतीजी जैसा तुमने कहा था येलो वो गन इस गन से पानी के गुबारे और इस गन से गलू की मोटी धार निकलती है वो रहे दोनों इब इन दोनों को मेरी लाट से कोई ना बचा सके है हम किसी के हाथ नहीं आते समझे चाचू जल्दी से गलू गन से उस दिवार पर गलू की धार छोड़िए सारी कहां चले गए फिर से गाया भूगए आइडिया क्या उच्छलम कूदम वहां पर नजर आए हम अभी आते हैं हम तो यहां है और भतीजा हमें वहां धून रहा है उच्छलम वो देखो पुलीस की जीप में हमारी चुराई हुई सारी चीजे पड़ी है आस पास कोई नहीं है यह सही मौका है उच्छलम सारी चीजे वापस चुराने का चलो चले उच्छलम कोदम यह क्या है हमें पकड़ने के लिए भतीजे ने यह जाल पिछाया था यह क्या हो गया मेरा हाथ कैसे चिपक गया यह तो चीटिंग है हमेशा चीटिंग करता है ओ पायू उझलम कुदम बुरा न मानो होली है पुरे काम का बुरा नतिज्जा क्यों भई चच्चा ओ हाँ पदिज्जा